दोस्तों, अगर आपका भी ration Card बना हुआ है और आपने अभी तक अपने ration Card की ई kyc को कंप्लीट नहीं किया है तो 30 सितंबर से पहले पहले आप लोगों को अपने ration Card की kyc को कंप्लीट करना पड़ेगा। अगर आप लोग अपने ration Card की e-KYC को 30 सितंबर से पहले कंप्लीट नहीं करते हैं तो आपका जो ration Card है वह बंद कर दिया जाएगा और इसी के साथ में आपको राशन भी नहीं मिलेगा और साथ ही आपका जो ration Card है वह कहीं पर भी आप लोग यूज नहीं कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि अगर आपके ration Card में e-KYC complete नहीं है तो किस तरह से आप लोग घर बैठे ही अपने ration Card में ऑनलाइन e-KYC complete कर सकते हैं और साथ ही आप लोग ऑनलाइन ही पता भी कर सकते हैं कि आपके ration Card में KYC हुई है या फिर अभी तक नहीं हुई है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आना है और यहाँ से आप लोगों को मेरा राशन एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। अगर आपके मोबाइल में पहले से ही ये एप्लीकेशन है तो आप लोगों को इसे अपडेट कर लेना है और इसके बाद में ओपन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है, क्योंकि पहले का जो एप्लीकेशन है वह ठीक से वर्क नहीं करता है। जब आप इसे अपडेट कर लेंगे तो ये ठीक से वर्क करने लगेगा। अब यहाँ पर सबसे पहले तो आप लोगों को इसमें एक छोटा सा रजिस्ट्रेशन करना है और इसका एक फोर डिजिट का पिन क्रिएट कर लेना है। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पर आधार नंबर की आवश्यकता पड़ेगी। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने आधार नंबर को एंटर करना है और आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर भी लिंक होना चाहिए। इसके बाद में एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल कर देना है और इसके बाद में यहाँ पर लॉगिन विद ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया गया है। यहाँ पर ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। जो भी ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर आया है उस ओटीपी को आप लोगों को यहाँ पर फिल कर देना है और ओटीपी को फिल करने के बाद में वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। ओटीपी हमारा जो है सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है। ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को इसका एक फोर डिजिट का एम पिन क्रिएट कर लेना है, जिसके लिए आपको क्रिएट नाउ वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप लोग जो भी इसका एम पिन क्रिएट करना चाहते हैं तो वो टाइप करेंगे। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोबारा से आपको उसी एम पिन को टाइप कर देना है और इसके बाद में क्रिएट एम पिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपका जो एम पिन है वह सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका और यहाँ पर आपको ओके वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोगों के सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। अब सबसे पहले हमें यह चेक कर लेना है कि हमारे ration Card में कौन-कौन से फैमिली मेंबर की e-KYC complete है। तो इसके लिए हमें थ्री डॉट पर एक बार क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मैनेज फैमिली डिटेल्स। तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके ration Card में जितने भी फैमिली मेंबर्स होंगे सभी फैमिली मेंबर की डिटेल यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और इसी के साथ में यहाँ पर आप लोग आधार ekyc की भी डिटेल देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी लिखा हुआ है नोट वेरीफाइड, यानी कि इस फैमिली मेंबर की जो ekyc है वह अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है। तो इसी तरह से आप लोगों को सभी फैमिली मेंबर के सामने देख लेना है कि ekyc वेरीफाई हो चुकी है या फिर अभी तक नहीं हुई है। और जिसकी भी e-KYC वेरीफाई नहीं है तो उसी फैमिली मेंबर की आप लोगों को ई के वाई सी को कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को स्टेटस चेक करके दिखा दिया। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि ऑनलाइन ही किस तरह से आप लोगों को Ration Card में ekyc को कंप्लीट करना है। तो इसके लिए आप लोगों को गूगल में आ जाना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है Ration Card ekyc. इतना टाइप करने के बाद में आप जैसे ही सर्च करेंगे, इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को एक वेबसाइट देखने को मिल जाएगी e-KYC ration card. तो आप लोगों को इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को अपने Ration Card नंबर को एंटर कर देना है और Ration Card नंबर एंटर करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को सर्च वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कंप्लीट डिटेल आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगी। और यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर Ration Card में लिंक है वो मोबाइल नंबर आ जाएगा और साथ ही लिखा हुआ है आधार इज नॉट लिंक्ड, यानी कि इस Ration Card की ई के वाई सी अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है। तो अब आप लोगों को Ration Card में e-KYC को कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले अपने आधार नंबर को एंटर करना है और साथ ही आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर भी लिंक होना चाहिए, तभी आप लोग इस प्रोसेस के माध्यम से ऑनलाइन ही Ration Card की e-KYC को कंप्लीट कर सकते हैं। आधार नंबर एंटर करने के बाद में इस वाले बॉक्स पर आपको टिक लगाना है और इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आप लोगों को यहाँ पर फिल कर देना है और ओटीपी फिल करने के बाद में सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही ओटीपी डाल करके सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके Ration Card की जो e-KYC है वह यहाँ से कंप्लीट हो जाएगी। अब e-KYC को कंप्लीट करने के बाद में दोबारा से आप लोगों को मेरा राशन एप्लीकेशन में आ जाना है और यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा मैनेज फैमिली डिटेल्स। तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों के सामने सभी फैमिली मेंबर्स के नेम आ जाएंगे और यहीं पर आप लोग दोबारा से आकर के अपने Ration Card का स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपके Ration Card में e-KYC हुई है या फिर अभी तक नहीं हुई है। अभी दोस्तों जो भी मैंने आपको प्रोसेस बताया था ये प्रोसेस वेस्ट बंगाल का है, तो इस प्रोसेस के माध्यम से वेस्ट बंगाल के लोग ऑनलाइन e-KYC complete कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं आप लोग और किसी स्टेट में रहते हैं, जैसे कि यूपी में रहते हैं, बिहार में रहते हैं या फिर इसके अलावा भी और किसी स्टेट में रहते हैं, तो आपको किस तरह से e-KYC को कंप्लीट करना है। तो इसी एप्लीकेशन में आप लोगों को आ जाना है और कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है नियर बाई FPS shops. तो यहाँ पर आप लोगों को व्यू ऑल वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपके नज़दीक में जितनी भी राशन शॉप होंगी सभी राशन शॉप की लोकेशन आपको देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको उस कोटेदार का नाम देखने को मिल जाएगा, IFS ID देखने को मिल जाएगी और साथ ही आप लोगों को आपके घर से इस राशन शॉप की दूरी कितनी है वो डिस्टेंस भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो अब आप लोगों को करना क्या है, इसी राशन शॉप पर जा करके अपनी e-KYC को कंप्लीट कराना है। और अधिक इन्फॉर्मेशन के लिए आपको यहाँ पर एक मैप का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद में कुछ परमिशन मांगेगा, जिसे कि आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पूरी लोकेशन आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगी।
Head southeast, then turn left.
तो आप लोग इसी लोकेशन पर जा करके अपने Ration Card की ई के वाई सी को कंप्लीट करा सकते हैं। दोस्तों ये जो प्रोसेस मैंने आपको बताया है ये प्रोसेस उन लोगों के लिए है जिन भी स्टेट में ऑनलाइन e-KYC नहीं हो रही है। अगर आपके स्टेट में ऑनलाइन ही e-KYC हो जाती है तो आप लोगों को राशन डीलर के पास में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरह से आप लोग अपने Ration Card की e-KYC का स्टेटस चेक कर सकते हैं और आप लोगों को 30 सितंबर से पहले पहले ही अपने Ration Card में e-KYC को भी कंप्लीट करवा लेना है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं दोस्तों फिर से किसी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।